हेलो डियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे Class 6th का जो साइंस है बुक, उसका chapter number 1, Food where does it come from. ये जो बुक है ये है Ncert की बुक। तो चलिए देखते हैं क्या है। सो चैप्टर का नाम है Food where does it come from, यानी कि जो खाना है हमारा वो कहाँ से आता है, ये मतलब है इसके जो हेडिंग है चैप्टर की। What did you eat at home today, यहाँ पे पूछा जा रहा है कि आपने आज खाने में घर में क्या खाया। What did you eat at home today. Find out what your friend ate today, और ये भी पता करो कि जो आपका दोस्त है उसने घर में क्या खाया। Did you eat the same kind of food yesterday and today, क्या आपने जो आज खाना खा रहे हो वही सेम वाला खाना आपने पिछले कल भी खाया था। Okay, we all eat different kinds of food at different times, isn't it? Writer बोल रहा है कि जो हम खाना खाते हैं वो अलग-अलग तरह का खाना होता है और वो अलग-अलग समय पर जो हम खाना खाते हैं वो अलग-अलग वैरायटी, अलग-अलग वैरायटीज़ होती हैं, ठीक है। सेम खाना नहीं हम खाते, ऐसा है क्या? ऐसा है क्या? वो पूछ रहा है कि ऐसा है क्या कि, अ, इजंट इट, क्या ऐसा नहीं है कि हम अलग-अलग खाना खाते हैं अलग-अलग टाइम पे। जैसे सपोज़ करो कि आपने पिछले कल, अ, लंच में राजमा चावल खाए थे पिछले कल, ओके, येस्टरडे को, तो आज क्या आप यानी सेम, अ, फूड आइटम खाओगे? आज भी आपकी जो मम्मा है वो दोपहर को यानी लंच में राजमा चावल बनाएगी? नहीं, आज कुछ और बना होगा, ठीक है। आज कढ़ी बनी हो सकती है या कोई दाल और अलग बनी हो सकती है। तो इस तरह से जो है अलग-अलग चीज़ें हम अलग-अलग टाइम पे खाते हैं, अलग-अलग दिन अलग-अलग चीज़ें। ओके, एक्टिविटी नंबर 1 में है फूड वैरायटी की, जो फूड की हैं वो कितनी वैरायटी हैं या अलग-अलग किस, किस तरह से वैरायटीज़ हैं फूड की, इसके बारे में बात की है। एक्टिविटी नंबर 1 में आपको अपने दोस्तों से पूछना है, ask your friends in the school about the items they would be eating during a day. अपने दोस्तों से पूछिए स्कूल में कि वो आप, अ, आज दिन भर में क्या खाने वाले हैं। Okay, see if you can also get this information from friends staying in different states of India. अगर आपका कोई दोस्त अलग-अलग, अ, राज्यों में रह रहा है, नहीं देश के अलग-अलग राज्यों में कोई है अगर आपका दोस्त, तो उससे पूछिए कि आप आज दिन भर में क्या खाने वाले हैं। List all the items in your notebook as given in table 1.1 for as many friends as possible. और सभी दोस्तों से पूछकर आप एक टेबल तैयार कीजिए, जिस तरह से ये 1.1 में टेबल तैयार किया है इन्होंने। ओके, ये जो टेबल है यहाँ पे आपको स्टूडेंट्स के नाम लिखने हैं और जो जो वो दिन भर में खाने वाले हैं वो राइट साइड में उसका टेबल बना लेना आपको, ठीक है। तो फिर नीचे एक सेकेंड, यहाँ पे ये कुछ इमेजेस दी हैं डिफरेंट फूड आइटम्स की। यहाँ पे ये जो ये जो आप देखना ग्रीन कलर में ये बनाना का लीफ है, ओके, तो इसके ऊपर ये रखी है, साउथ इंडिया का ये फूड आइटम है। और राइट साइड में यहाँ पे देखेंगे आप मछली है, ओके, तो इसका ये सूप है नीचे। तो ये डिफरेंट फूड आइटम्स जैसे इन्होंने दिखाई है यहाँ पे, और भी काफ़ी सारी होती हैं ये, लेकिन एक एक आपके एग्जाम्पल के लिए ना दिखाई। नेक्स्ट चलते हैं, राइट साइड में है there seems to be so much variety in the food that we eat, figure 1.1। Figure 1.1 में दिखा रहे हैं कि काफ़ी सारी वेराइटीज़ होती हैं फूड की जो हम खाते हैं। Okay, what are these food items made of, पूछ रहा है कि ये जो फूड आइटम्स हम खाते हैं ये किस चीज़ से बनी होती हैं, क्या क्या पड़ा होता है इनमें। Think about rice cooked at home. At home we take raw rice and boil it in water. Just two materials are ingredients are needed to prepare a dish of boiled rice. कह रहा है कि जो घर में हम चावल बनाते हैं, ओके, तो हम उसके उसको बनाने के लिए क्या क्या लेते हैं, एक तो रॉ राइस यानी कच्चे चावल, और उनको फिर उबालते हैं पानी में, ठीक है। तो हमें सिर्फ दो चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है, two materials are ingredients, okay. Ingredients बोलते हैं जो चीज़ें यूज़ की जाती हैं उस आइटम्स को बनाने के लिए, ठीक है। जैसे राइस बनाने के लिए, ओके, कुक्ड राइस बनाने के लिए हमें दो चीज़ें चाहिए, राइस, रॉ राइस और पानी, उबला हुआ पानी। Are needed to prepare a dish of boiled rice. ठीक है। On the other hand some food items are made with many ingredients ingredients okay. तो बोल रहे हैं कि ये तो आ गया सिंपली कि जो हमारे चावल हैं ये तो दो से बनेंगे, ओके, दो इंग्रेडिएंट्स से। लेकिन कुछ फूड आइटम्स ऐसी होती हैं जिनमें दो से ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स भी यूज़ हो सकते हैं। जैसे एग्जांपल दिए इन्होंने यहाँ, to prepare vegetable curry we need different kinds of vegetables, salt, spices, oil and so on. तो बोल रहे हैं कि वेजिटेबल करी हमें अगर बनानी होगी तो हमें काफ़ी सारी चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है, जैसे वेजिटेबल्स चाहिए उसके लिए, सॉल्ट चाहिए, स्पाइसेस चाहिए, मसाले, ऑयल चाहिए और भी कई सारी चीज़ें चाहिए। तो उनसे मिला के हम की हमारी जो बनेगी तैयार होगी वेजिटेबल करी। तो नेक्स्ट चलते हैं एक्टिविटी नंबर टू में क्या बोल रहे हैं, कहते हैं choose some of the items you listed in table one point one. यहाँ पे जो आपने कुछ चीज़ें लिखी होंगी अपने दोस्तों से पूछ कर कि जो वो खाने वाले हैं आज, ओके, तो उन फूड आइटम्स को आपने कहाँ लिखना है, राइट साइड में। फिर उनमें पता करना है कि ये इनमें क्या क्या इंग्रेडिएंट्स यूज़ हुए हैं, ओके। देखिए, choose some of the items you listed in table 1.1 and try to find out what ingredients are used to prepare these by discussing with your friends and elders at home. अपने घर में जो आपके जो एल्डर्स हैं, आपके बड़े हैं, जो मम्मा पापा हैं या दादा दादी हैं, या आपका बड़ा भाई भी हो सकता है, बड़ी बहन, उनसे पूछिए या अपने दोस्तों से पूछिए कि आप ये जो फूड आइटम्स हैं इनमें क्या क्या पड़ा है। List them in table 1.2, और उनको आपको 1.2 टेबल में तैयार करके लिखना है उनमें कि फूड आइटम्स के आगे लिखना है कि उनमें इंग्रेडिएंट्स कौन सा यूज़ हुआ है। तो इधर उन्होंने कुछ एग्जांपल्स दिए हैं, some examples are given here, add some more items to this list. यहाँ पे देखिए आप 1.2 टेबल में फूड आइटम लिखी है लेफ्ट साइड में, इसे रोटी चपाती, यानी जो चपाती होती है उसको रोटी भी बोलते हैं। ओके, तो उसमें इंग्रेडिएंट्स कौन कौन से यूज़ हुए हैं, आटा और आटा और वाटर, यानी कि जो आटा है वो यूज़ हुआ और पानी, दो चीज़ों को मिलके हमारी रोटी तैयार हो जाती है। ओके, तैयार तो वैसे <laughs> उसके लिए you know आग पे भी उसको सेकना पड़ता है, तो मतलब जो उसमें मेन चीज़ उसमें डाली गई है रोटी में वो दो है, कौन कौन सी, आटा और वाटर। इस तरह से दाल में क्या क्या चीज़ पड़ी होती है, पल्सेस पड़ी होती हैं, वाटर पड़ा होता है, सॉल्ट पड़ा होता है, ऑयल पड़ा होता है, घी, ऑयल या घी मतलब एक चीज़ पड़ती है, या ऑयल डालो या घी, दोनों भी डाल सकते हो, लेकिन मेनली हम एक चीज़ डालते हैं, या फिर स्पाइसेस। ओके, ये सारी चीज़ें मिलके दाल को बना देती हैं। चलते हैं नेक्स्ट नंबर, पेज नंबर 2 पे। What do you find, do we find some ingredients common for different food items. अब हमने जब ये 1.2 टेबल बनाया तो इसमें हमें क्या पता चला कि क्या जो अलग-अलग जो फूड आइटम्स हैं उनमें कई बार ऐसा हो सकता है कि सिमिलर इंग्रेडिएंट्स यूज़ होते हैं ना। सॉल्ट तो मैक्सिमम सभी चीज़ों में पड़ता है, जिस तरह से ऑयल या घी भी पड़ता है, टर्मरिक भी पड़ती है। तो इसमें कई सारी चीज़ें ऐसी हैं फूड आइटम्स जिनमें कि सेम सेम सिमिलर जो है फूड आइटम, कुछ चीज़ें जो हैं सिमिलर पड़ती हैं। ये बोल रहा है यहाँ पे, do we find some ingredients common for different food items, discuss in class. उनमें डिस्कस कीजिए जो जो चीज़ें सेम सेम पड़ती हैं अलग अलग फूड आइटम्स में। So where do these ingredients come from. अब बात करेंगे ये जो इंग्रेडिएंट्स इसमें पड़ते हैं इन चीज़ों में फूड आइटम्स में, ये कहाँ से आते हैं। सो 1.2 में हम पढ़ेंगे फूड मटेरियल्स एंड सोर्सेज, यानी कि फूड मटेरियल्स कौन कौन से हैं और उनके सोर्सेज कौन कौन से हैं। It may be easy for us to guess the sources of some of the ingredients that we listed in table 1.2। यानी कि जो 1.2 टेबल बनाया हमने, इनमें जो इंग्रेडिएंट्स यूज़ हुए हैं वो काफ़ी ईजी हैं हमारे लिए फाइंड आउट करना। ठीक है, it may be easy to for us to guess the sources of some of the ingredients that we listed in table 1.2। Fruits and vegetables for instance figure 1.2 A. Okay, 1.2 A ये वाली आ गई। ओके, ये है फिगर 1.2 और इसका ए आ गया ये वाला। ठीक है, फिर बोल रहा है कि जो फिगर 1.2 है फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स इसमें दिखाए उन्होंने, where do they come from, ये कहाँ से आते हैं फ्रूट्स और वेजिटेबल्स। ओके, तो इधर लिखा प्लांट्स ऑफ कोर्स, यानी कि प्लांट्स से आते हैं फ्रूट्स और vegetables. What are the sources of rice और वीट, जो हमारा राइस है या जो हमारी गेहूँ है वीट, वो उसका सोर्स क्या है।
You may have seen paddy or wheat fields with rows and rows of plants which give us these grains. कहते हैं जो हमारे राइस और वीट हैं ये भी तो प्लांट से ही आते हैं। हमने खेत देखे हैं बड़े बड़े पड़े होते हैं वीट और पैडी से, ओके, उनके फील्ड्स होते हैं ना, किसान इन फसलों को लगाते हैं तो इनके भी खेत होते हैं, ये भी प्लांट से ही आते हैं। ओके, सो फिर नीचे क्या दिखा है, you may have seen paddy or wheat fields with rows and rows of plants which give us these grains. Figure 1.3, 1.3 figure आ गई ये वाली। ओके, ये देखिए ये खेतों में लगाई उन्होंने पैडी और ये पैडी है, तो इस तरह से फिर ये मार्केट में ले जा रहे हैं। ओके, फूड ग्रेन्स को। तो हम कहाँ तक पहुँचे थे, यहाँ figure one point. And then there are food items like milk, egg and meat which come from animals. और ये 1.2 ए बी में दिखाया गया ये जो मुर्गी है और इसके अंडे हैं। तो ये इस तरह से जो मीट है या कुछ एग्स हैं या मिल्क है, ये कहाँ से आते हैं, हमें एनिमल्स से आते हैं। फिर चलते हैं हम एक्टिविटी नंबर थ्री में। यहाँ पे बोला है let us take the food items listed earlier and try to find out where they come from, the ingredients and their sources. चलिए फाइंड करते हैं कुछ फूड आइटम्स के कि वो कहाँ से आती हैं और उनके जो इंग्रेडिएंट्स हैं उनका, उनमें कौन कौन से इंग्रेडिएंट्स यूज़ होते हैं और वो उनका सोर्स क्या है, वो उनके इनमें जो चीज़ें पड़ती हैं वो कहाँ से आती हैं। Some examples are are shown in table 1.3, fill in the blanks in table 1.3 and add more example to this list. यहाँ पे 1.3 में टेबल बनाया है, फूड आइटम दी है, इंग्रेडिएंट्स लिखे हैं और उसका सोर्स लिखा है, ये फूड कौन सा है, उसमें क्या क्या पड़ता है और उन, वो जो चीज़ें हैं वो कहाँ से आती हैं। ठीक है, तो देखिए फूड आइटम आ गई इडली। इडली में क्या पड़ता है, राइस, उड़द की दाल, साल्ट पड़ता है, वाटर पड़ता है और इसका सोर्स क्या है, राइस का प्लांट है। नीचे chicken curry, chicken curry chicken से आती है <laughs> चिकन से नहीं आती, इसमें क्या क्या पड़ता है, चिकन पड़ता है, स्पाइसेस पड़ते हैं, ऑयल या घी पड़ता है और वाटर पड़ता है। चिकन कहाँ से है, एनिमल है। स्पाइसेस कहाँ से आते हैं, ये प्लांट्स वगैरह से आते हैं। ऑयल घी कहाँ से आता है, प्लांट से आता है, या एनिमल से भी आता है घी। घी तो वह उसका बनता है ना, दूध का, तो इस तरह से एनिमल से आता है। ऑयल कहाँ से आता है, सरसों से आएगा या सरसों का ऑयल होगा या सोयाबीन का होगा। तो इस तरह से अलग अलग जो है वो प्लांट से आता है। खीर जो बनाएंगे हम, खीर में क्या पड़ता है, मिल्क पड़ता है, राइस पड़ता है, शुगर पड़ती है। मिल्क का सोर्स है एनिमल, राइस का आ गया प्लांट, शुगर भी प्लांट से आ गई, शुगर केन से। तो इस तरह से ये इनके इंग्रेडिएंट्स और उनका सोर्सेज हमने बता दिया। अब चलते हैं हम नेक्स्ट पेज पे। What do we conclude from activity number three. इस वाली एक्टिविटी से हमने क्या पता किया, हमें क्या पता चला। We conclude, what do we conclude from activity 3? Plants are the sources of food ingredients like grains, cereals, vegetables and fruits. कह रहा है कि जो प्लांट्स हैं वही सोर्स हैं किस चीज़ का, फूड इंग्रेडिएंट्स का। जैसे फूड इंग्रेडिएंट्स कौन कौन से, जैसे ग्रेन्स हो गई, सीरियल्स हो गई, वेजिटेबल्स हो गई, फ्रूट्स हो गई, तो इनका सारों का सोर्स क्या है, सभी का सोर्स क्या है, plants. Animals provides with milk, meat products and eggs. और जो एनिमल्स हैं वो हमें क्या देते हैं, दूध देते हैं, मीट देते हैं, एग्स देते हैं। Cows, goats and buffaloes are some common animals which give us milk. दूध देने वाले कौन कौन से जानवर हैं हमारे पास, एनिमल्स हैं, कऊ है, गाय है, गोट है, बकरी है, बफेलो है, भैंस है, ठीक है। तो ये जो है हमें दूध देते हैं। Milk and milk products like butter, cream, cheese and curd are used all over the world. कह रहा है कि सारी दुनिया में यूज़ होने वाली चीज़ें हैं कौन कौन सी, मिल्क या मिल्क से बने प्रोडक्ट्स जैसे कि बटर हो गया, क्रीम हो गई या चीज़ हो गया या फिर दही कर्ड हो गया। तो इस तरह से ये जो चीज़ें सारे दुनिया में ये खाई जाती हैं, दूध से बनाई जाती हैं। Can you name some other animals which give us milk? तो क्या कोई और एनिमल आप बता सकते हो जिन जो हमें दूध देते हैं? तो आप पता करो कौन से हैं एनिमल्स और कमेंट में ज़रूर बताना कौन से अदर एनिमल्स हैं जो हमें मिल्क देते हैं। ओके, नेक्स्ट चलते हैं 1.3 में, plant parts and animals products as food. अब प्लांट के कौन कौन से पार्ट हैं जो हमारे फूड में यूज़ होते हैं या फिर जो जो एनिमल्स के प्रोडक्ट्स हैं कौन कौन से हैं जो हमें फूड में यूज़ होते हैं। तो बोल रहे हैं कि plants are one source of our food. Plant जो है वो एक सोर्स है हमारे फूड का। Which part of, which parts of a plant, क्योंकि प्लांट्स के कई सारे पार्ट्स होते हैं, तो कौन सा हिस्सा जो है हमारा सोर्स है फूड का। We eat many leafy vegetables, हम तो पत्ते वाले कई सारी वेजिटेबल्स आते हैं, जैसे यू नो बंद गोभी हो गया है ना, तो और भी कई सारी चीज़ें हैं, जैसे सरसों का साग खाते हैं तो वो क्या साग, वो भी एक पत्ता है, है ना, या फिर और भी कई सारी चीज़ें हैं जिनके हम पत्ते खाते हैं तो वो लीफी वेजिटेबल्स होगी हमारे लिए। We eat fruits of some plants, कई प्लांट्स का हम फ्रूट्स खाते हैं, है ना, जैसे मैंगो हो गया, ये क्या है, फ्रूट है, ओके, या फिर और भी कई सारी चीज़ें हैं, मतलब फ्रूट्स हैं ना, जैसे ग्रेप्स हो गया, ये भी तो फ्रूट है, तो बनाना है, ये भी फ्रूट है। तो इस तरह से जो है हम कई सारी प्लांट्स का फ्रूट खाते हैं। समटाइम्स रूट खाते हैं हम, समटाइम्स स्टेम खाते हैं और कई बार तो फ्लावर्स खाते हैं। Have you ever eaten pumpkin flower, ये pumpkin flower dipped in rice paste and fried. पूछ रहा कि क्या आपने कभी पंपकिन यानी जो कद्दू होता है, कद्दू, कद्दू का जो फूल होता है ना, जैसे फूल से कद्दू बनता है ना, पहले फूल होता है वो येलो कलर का होता है थोड़ा, आ, हाँ हाँ लगभग थोड़ा इतना भी येलो नहीं होता वैसे, येलो नहीं बोलेंगे इसको, थोड़ा जैसे सनसेट के समय सन होता है ना उस तरह से ऑरेंज कलर का होता है लगभग थोड़ा। तो पंपकिन का जो फ्लावर होता है उसको आपने कभी ये राइस की पेस्ट में डिप करके खाया है, फ्राई करके? मैंने तो नहीं खाया, आपने खाया होगा तो बता देना ज़रूर से। चलिए नेक्स्ट करते हैं। Some plants have two or more edible, edible का मीनिंग ये जो राइट, ये देखिए ये जो एडिबल लिखा ना, E D I B L E, edible यानी इसको हाईलाइट किया हुआ थोड़ा, बाकी जो वर्ड्स उनसे थोड़ा अलग है ये ना, गाढ़ा करके लिखा है, तो इसका मतलब इन्होंने यहाँ पे मतलब इस पर जोर दिया कि इसका मतलब आपको पता होना चाहिए। So some plants have two or more edible, edible मतलब होता है ईटेबल, जिसको हम खा सकें। तो कुछ प्लांट्स होते हैं जिनके दो या दो से अधिक पार्ट हो सकते हैं जिनको हम खा सकते हैं। हो सकता है उसका फ्रूट भी हम खाते हों, उसका हम लीफ भी खाते हों, है ना, तो कहीं इसका रूट भी खाते हों। तो इस तरह से जैसे एग्जांपल दिए, seeds of mustard plants give us oil, कि जो सरसों के प्लांट होते हैं वो हमें ऑयल देते हैं, उनके जो बीज होते हैं ना। And the leaves are used as a vegetable, और जैसे उनके जो पत्ते होते हैं उनको हम यानी vegetable as a vegetable use करते हैं। यानी मैंने बताया आपको कि सरसों का साग खाते हैं वो उसी के पत्तों से बनता है। Can you think of the different parts of a banana plant that are used as food? क्या आप सोच सकते हो कि जो अलग अलग पार्ट्स होते हैं प्लांट के, बनाना सॉरी प्लांट के बनाना का जो प्लांट है उसके भी जो अलग अलग पार्ट हैं वो भी यूज़ हो जाते हैं एज ए फूड। तो think of more example where two or more parts of a single plant are used as food. और भी कई सारे प्लांट्स हैं, उनके बारे में आप थोड़ा सोचिए, लिखिए कि मतलब कौन कौन से पार्ट्स हैं, कौन कौन से प्लांट्स हैं जिनके अलग अलग पार्ट हम यूज़ कर सकते हैं as a food. Table 1.4 आ गया plant parts as food. Okay, plant part दिखाए होंगे, उसके आगे उसके एज ए फूड कौन कौन सा पार्ट यूज़ करते हैं। जैसे एग्जांपल है इधर देखिए, food item with plant as the major source. Okay, brinjal curry, brinjal curry हम बनाते हैं, उसमें क्या क्या पड़ता है, इंग्रेडिएंट्स देखिए, ब्रिंजल पड़ता है, चिली या स्पाइस पड़ता है, ऑयल फ्रॉम ग्राउंड नट या मस्टर्ड या कोई भी ऑयल हम यूज़ करते हैं। फिर अब इसका बोल रहे हैं कि इसका सोर्स क्या है, इसका इंग्रेडिएंट्स का सोर्स क्या है। ब्रिंजल कहाँ से आता है, सॉरी ब्रिंजल कहाँ से है, प्लांट का फ्रूट है वो। ओके, ब्रिंजल क्या है, प्लांट का फ्रूट है। चिली क्या है, ये भी फ्रूट है। ऑयल फ्रॉम ग्राउंड नट, तो जो ऑयल आता है ये कहाँ से आता है, सीड से आता है, तो इसका सोर्स आ गया सीड। सो नेक्स्ट चलते हैं पेज नंबर फोर की ओर। यहाँ पे कुछ चीज़ें दिखाई हुई हैं। Do not try to taste unknown plants around you to see if they are edible, some plants could be poisonous. ये दिखाया गया कि प्लांट्स जो आपको पता नहीं है, प्लांट्स का, जिन प्लांट्स का आपको पता नहीं है उनको ऐसे ही उनके जो पत्ते हैं या कोई भी उनका पार्ट जो है उसको मुंह में लेके टेस्ट मत किया करो। ओके, क्योंकि वो जो प्लांट्स होते हैं, कुछ प्लांट्स जो होते हैं वो यानी जहरीले हो सकते हैं, पॉइजनस हो सकते हैं। ओके, सो एक्टिविटी नंबर फोर पे चलते हैं। From all the food items you have listed in table 1.3, choose those items whose ingredients are obtained from plants. अब ये जो टेबल है 1.3 ऊपर बनाया, ये जो ये जो 1.3 टेबल है इसके बारे में बात कर रहे हैं ये कि जो टेबल है 1.3 इसमें से आइटम्स को चूज़ करो, choose those items whose ingredients are obtained from plants.
ओके, जिनका जिनका इंग्रेडिएंट्स प्लांट से लिया गया उन आइटम्स को चूज़ करो। Which part of a plant, और कौन सा पार्ट है वो प्लांट्स का। ओके, फ्रूट है, रूट है, सीड है, क्या है। Identify these and list all the food items and plant parts as shown in table 1.4। जैसे 1.4 कोई टेबल बनाया है ना इन्होंने, ये ये जो बनाया है, जैसे ब्रिंजल करी कहाँ से आई, ब्रिंजल से आई, तो ब्रिंजल कौन सा पार्ट है, फ्रूट है। तो इस तरह से ये आपको ऊपर वाला भी बनाना है, इसके प्लांट वाले बनाने हैं। तो प्लांट वाला जैसे आ गया राइस, इधर देखिए ना खीर में जो यूज़ हुआ है, मिल्क तो नहीं है, मिल्क तो एनिमल से है, तो हमें प्लांट वाले लेने हैं। राइस कहाँ से है, प्लांट से, तो प्लांट्स का कौन सा पार्ट है ये, ये है सीड। राइस क्या है, सीड है ना। ओके, नेक्स्ट चलते हैं ऑयल या घी। ऑयल या घी कहाँ से आता है, ये भी सीड से आता है, सॉरी घी नहीं, सिर्फ ऑयल, घी तो प्लांट से, एनिमल से आता है। ऑयल जो है ये प्लांट से आता है, प्लांट्स के कौन से पार्ट से आता है, सीड से आता है। अब राइस अगेन, राइस कहाँ से आता है, वही प्लांट से आता है, प्लांट्स के कौन से पार्ट से आता है, सीड से आता है। तो ये भी हो गया डन। अब चलते हैं फिर से उसी पेज पे, ये है 1.4, यहाँ तक पहुँचे थे। अब चलते हैं एक्टिविटी नंबर 5 में क्या बोला ना, बोला take some dry seeds of moong और चना। मूंग की दाल होती है और चना की दाल होती है, आपको नहीं पता तो घर में पूछ लीजिए कौन कौन सी दाल है वो। ओके, ये <laughs> नीचे इमेजेस नहीं, ये है मूंग की दाल, ग्रीन ग्रीन होती है। ओके, ये आ गई मूंग की दाल और चना की दाल, चना की दाल आपको मिलेगी ये। ओके, ये आ गई चना की दाल, ठीक है। तो मूंग और चना आपको लेना है। Take some dry seeds of moong और चना, सूखे हुए लेने हैं, ठीक है, उनके बीज लेने, जो भी दाल है उनकी वो लेनी है। Put a small quantity of seeds in a container, और आपको क्या करना है, उनको एक बर्तन में डालना है फिल्ड विद वाटर, जिसमें पानी हो, and leave this aside for a day. Okay, एक छोटा सा बर्तन लीजिए, कटोरी टाइप, तो उसमें आपको पानी डाल के उसमें बीज को डाल देना है। फिर क्या करना है, एक दिन के लिए उसको रहने देना है, ठीक है। Next day drain the water completely and leave the seeds in the vessel. अगले दिन आपको क्या करना है कि जिस बर्तन में आपको कटोरी में वो डाले होंगे ना बीज, उसमें से पानी आपको बाहर निकाल देना है और सिर्फ सिर्फ बीज रहने देना है उसमें, ठीक है। नेक्स्ट डे ड्रेन द, ये हो गया completely and leave the seeds in the vessel. Okay, wrap them with a piece of wet cloth and set aside. और फिर जब हमने पानी निकाल दिया, उसको रहने दिया ऐसे, फिर आपको क्या करना है कि एक, एक आपको गीला कपड़ा लेना है, ओके, और उसको उसके चारों ओर बांध देना है कटोरी के, ओके, बीज उसके अंदर ही होंगे तो उसको चारों ओर से बांध देना है एंड उसको साइड पे रख देना है। The following day do you observe any changes in the seeds, और अपने जब उसको ओके गीले कपड़े के साथ बांध दिया, उसको एक दिन के लिए साइड पे रख देना है। फिर अगले दिन आपको उसमें कुछ चीज़ें देखनी है, उसको कपड़े को खोल के दोबारा से उसको देखना है। The following day do you observe any changes in the seeds, आपको देखना है कि क्या उस सीड्स जो थे उनमें कुछ चेंजेस आई हैं।
अ स्माइल, <laughs> स्माइल नहीं है भाई, स्मॉल है, okay. A small white structure may have grown out of the seeds. Okay, बोल रहे हैं कि जो सीड्स होंगे उसमें से कुछ छोटा सा ऐसे ग्रीन, सॉरी वाइट वाला जो हिस्सा होगा बाहर आया होगा। देखो जब अपने सूखे लिए होंगे तो वो इस तरह के होंगे, जब अपने गीले करके रखे होंगे ना तो फिर कपड़े वगैरह लपेट के तो फिर जब खोला होगा अगले दिन तो वो आपको इस तरह से आएँगे। ये जो वाइट वाइट स्ट्रक्चर आपको वहाँ से मिलेगा, ठीक है। तो ओके, कहाँ पे थे हम? The following day do you observe any change in the seeds? A small white structure may have grown out of the seeds. If so, the seeds have sprouted. जो वाइट uh, जो आपको स्ट्रक्चर मिलेगा, अगर मिलेगा तो उसका मतलब ये होगा कि वो जो सीड्स हैं वो स्प्राउटेड हो चुके हैं। स्प्राउटेड मतलब उनमें अंगूर आ चुके होंगे। ओके, फिगर 1.5 और 1.6 इन्होंने बताइए। 1.5 में जो है मूंग की दाल है और 1.6 में ये जो है चना की दाल है। चना जब अपना सूखे लिए होंगे इस तरह से होंगे और जब अगले दिन पानी में से भिगो के अगले दिन आपको मिलेंगे तो वैसे इस तरह से मिलेंगे, कपड़ा लपेटने के बाद अगले दिन। तो इस तरह से उसमें वाइट वाइट स्ट्रक्चर आएंगे, इसका मतलब है उनमें अंगूर आ चुके होंगे, ठीक है, उसको बोलते हैं sprouted. If not, wash the seeds in the water, drain and drain the water and leave them aside for another day. अगर पहले दिन या जब जिस दिन आप पहले दिन तो आपने सिर्फ उसमें पानी डाला होगा, फिर उसमें से पानी निकाला होगा, फिर अगले दिन आपने दूसरे दिन कपड़ा लपेटा होगा, तो फिर तीसरे दिन जाके आपको ऑब्जर्व करना है। अगर फिर भी नहीं हुआ तीसरे दिन तो फिर आपको क्या करना है, अगेन से आपको उनको धोना है, पानी डालना है उसमें। If not, wash the seeds in water, फिर से पानी में आपको उसमें धोना है, ड्रेन द वाटर, पानी को बाहर फेंक देना है, and leave them aside for another day, और फिर से आपको कटोरे को वैसे ही रख देना है अगर वाइट स्ट्रक्चर उसमें नहीं मिले तो। फिर क्या है, कवर्ड विद अ वेट क्लॉथ, फिर से आपको अगले दिन उसको यानी कपड़े से बांधना है। The next day see if the seeds have sprouted. तो आपको फर्स्ट टाइम ही ये मिल जाएगा, लेकिन अगर नहीं मिलता तो फिर आपको अगेन उसी तरह से ट्राई करना है, ठीक है। After washing these sprouted seeds you can eat them. जब आपको इस तरह से वाइट स्ट्रक्चर मिल जाएंगे तो उसको आप खा सकते हो, ठीक है। They can also be boiled, उनको उबाल भी सकते हैं, उबाल के खा सकते हैं ना, तो कच्चे भी खा सकते हो आप और उबाल के भी खा सकते हो। Add some spices and get a tasty snack to eat. उसमें कुछ मसाला वगैरह डाल दीजिए, नमक वगैरह डाल लीजिए, मिर्ची डाल दीजिए थोड़ी, तो आपके लिए खाने की चीज़ तैयार हो जाएगी। Do you know where honey come honey come from comes from और how it is produced? कहता है कि आपको पता है कि जो शहद होता है हनी, वो कहाँ से आता है और वो कैसे बनता है। Have you seen a beehive where so many bees keep buzzing about? क्या आपने कभी मधुमक्खी का जो छत्ता होता है वो देखा कभी, जिसके चारों ओर जो है मक्खियाँ और नहीं मधुमक्खियाँ जो होती हैं वो घूमती रहती हैं। बीज कलेक्ट नेक्टर, बीज जो होती हैं मधुमक्खियाँ वो क्या कलेक्ट करती हैं, नेक्टर, शहद जो है, यानी कि जो स्वीट जूस होता है, शहद तो बाद में मतलब नेक्टर हो गया कि स्वीट जूस, स्वीट मतलब मीठा सा रस, कहाँ से लाती हैं, फूलों के अंदर से लाती हैं और फिर उसको कलेक्ट करती हैं। तो कहते हैं कलेक्ट करके उसमें डालती जाती हैं। Okay, bees collect nectar नेक्टर क्या है? Sweet juices from flowers, convert it into honey and store it in their hive. Okay, वो क्या करती हैं, फूलों में से लाती हैं जो मीठा रस होता है। ओके, फ़ोन आ गया था एक मिनट। ओके, तो ये बोल रहे हैं कि कहाँ थे, हाँ, जो मधुमक्खियाँ हैं वो क्या लाती हैं, मीठा जूस लाती हैं और उनको फ्लावर से लाती हैं और उनको कन्वर्ट कर देती हैं हनी में, जिसको स्टोर करके रखती हैं अपने छत्ते में, ठीक है। फ्लावर्स एंड ये यहाँ पे फिगर दिखाई है 1.7 में, ये इसका मधुमक्खी का छत्ता है। ओके, इस तरह से वो हमें मिलती हैं। तो ये जो होता है शहद है, ठीक है। ओके, शहद की मतलब इसमें से लिक्विड फॉर्म में निकाला जाता है, इसको थोड़ा ना कसा जाता है, फिर इसमें से निकलता है। तो नेक्स्ट चलते हैं, flowers and their nectar may be available only for a part of the year. बोल रहे हैं कि जो फ्लावर्स हैं और उनमें जो जो उनमें रस होता है, ओके, मीठा जूस जो है वो साल में हर समय नहीं होता, साल के कुछ महीने होते हैं जिसमें वो उनमें रस पाया जाता है। So bees store this nectar for their use all through the year. तो जिस महीने में वो होता है, दो तीन महीनों में, तो मधुमक्खियाँ लाती हैं और उसको कलेक्ट करके रख लेती हैं ताकि जब उनको ज़रूरत पड़े तो वो सारा साल वो वहाँ से यूज़ कर सकें। When we find such a beehive we collect the food stored by the bees as honey. तो जब भी हम इंसानों को कभी मिलता है ऐसा मधुमक्खियों का छत्ता, हम वहाँ से हनी ले आते हैं, तो हनी वहाँ से ले आते हैं हम, ठीक है। So what do animals eat. अब नेक्स्ट 1.5 है, इसमें है पूछ रहे हैं कि व्हाट डू एनिमल्स ईट, जो एनिमल्स हैं हमारे जानवर हैं वो क्या खाते हैं। Do you have cattle or a pet that you take care of. क्या आपके पास कोई कैटल है या कोई पेट है, आपके पास बिल्ली कुत्ता है कुछ, या गाय बकरी है कुछ कैटल, ओके, तो अगर है जिसकी आप केयर करते हो, कोई भी एक डॉग कैट बफेलो और एक गोट पूछ रहा है आपसे क्वेश्चन किया है, you will you will then you will then surely be aware of the food. अगर आपके पास होगा तो आपको बिल्कुल पता होगा कि वो क्या खाते हैं, the animals eat. What about other animals, अच्छा वो तो हो गई एक साइड में, अदर एनिमल्स क्या खाते हैं। Have you ever observed what a squirrel, pigeon, lizard और the small insect may be eating as the food. क्या आपको पता है कि जो एक गिलहरी होती है या कबूतर होता है पिजन, या फिर छिपकली लिजार्ड, वो क्या खाते हैं? तो लिजार्ड का आई थिंक मैक्सिमम बच्चों को पता होगा। लिजार्ड जो होती हैं हमारे जो बल्ब्स होते हैं उनके <laughs> चारों ओर से घूमती हैं, क्योंकि वहाँ पे होते हैं ना छोटे छोटे इंसेक्ट्स होते हैं, ओके, तो उनको खाती है वो रात को, हमने सभी ने देखा होगा। ओके, तो लिजार्ड भी वैसे ही छोटी मोटी चीज़ों को खा जाती है। आ, ये शायद ये जो होते हैं ना, मैंने ऑब्जर्व किया है, ये जो हमारी मेज़ होती है ना, उसके जो मेज़ के जो सीड्स होते हैं उसको खाती है, लेकिन और भी कोई सारी चीज़ें खाती हुई सीड्स को ही खाती है मैक्सिमम आई थिंक ये।
तो पिजन भी वो दाना वगैरह देते हैं उसको छतों पे अपने लोग, तो वो खाते हैं। ओके, दाना वगैरह चुगते हैं ये भी। ओके, नेक्स्ट चलते हैं activity number six. Several, uh, several animals are listed in table 1.5. For some of them, the type of food they food they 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 food they eat is also given. कोई 1.5 टेबल दिया हुआ उन्होंने, ये है नीचे, ठीक है। इसमें दिया हुआ है एनिमल्स का नाम और वो क्या खाते हैं। ओके, चलिए देखते हैं। बफेलो क्या खाती है? Grass, oil cake, hay, okay hay और ग्रेन्स। ग्रास हो गया, ये घास वगैरह खाती है। ऑयल केक हो गया, जो हमारी सरसों होती है ना, सरसों को जब हम पीसते हैं तो उसमें से तेल निकल जाता है, तो उसका जो सॉलिड वाला पार्ट होता है ना उसको बोलते हैं ऑयल केक, तो वो भी खाती है। और ग्रेन्स वगैरह है। ओके, कैट आ गई बिल्ली, बिल्ली क्या खाती है? स्मॉल एनिमल्स, चूहा वगैरह खा जाती है, बर्ड्स को भी खा जाती है। क्या मिल्क दूध तो पीती है ये बेचारी। रैट है, रैट के बारे में लिखिए क्या खाता है रैट। ये रैट रात को निकलता है ना, जब हम सभी सो जाते हैं तो आता है चोरी चोरी हमारे किचन में जाता है, तो वहाँ से छोटी मोटी चीज़ें जो भी पड़ी होती है खा जाता है। लायन क्या खाता है भाई? एनिमल्स को आता है, छोटे एनिमल्स को आता है, रैबिट को आता है, फॉक्स को खा जाता होगा ना, तो इस तरह से जिराफ को भी खा जाता है, ओके, बफेलो को भी खा जाता है, मतलब जो भी इसके आगे एनिमल्स आएगा छोटा मोटा उसको चबा जाएगा। टाइगर है, ये भी यही खाता है सेम लाइन की तरह। स्पाइडर क्या है? स्पाइडर आई थिंक स्पाइडर अपना जाल बुनता है ना, वेब, तो उसमें फिर छोटा मोटा कोई भी अगर जीव फंस जाए तो उसको खाता है। हाउस लिजार्ड वो बताया आपको, बल्ब के चारों ओर जो भी छोटे छोटे जीव होते हैं उनको खा जाता है। कऊ घास खाती है वगैरह वगैरह, जैसे बफेलो खाती है वही। ह्यूमन बींग्स क्या खाते हैं? ह्यूमन बींग्स जो होते हैं वो वेज भी खाते हैं, नॉन वेज भी खाते हैं ना, प्लांट से भी खा लेते हैं, एनिमल्स से भी खा लेते हैं, एनिमल्स पूरा का पूरा एनिमल्स भी खा लेंगे। तो इस तरह से बटरफ्लाई क्या खाती है भाई? बटरफ्लाई जो होती है आई थिंक फूलों वगैरह पे चढ़, फूलों से ही खाती है कुछ ये, मतलब फूलों के अंदर से रस वगैरह निकाल के, है ना, बटरफ्लाई लाइफ। तो क्रो है, कौआ हो, हम को को करते हैं, को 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 को, तो फिर उसको हम दे देते हैं थोड़ा सा खाने को, तो इस तरह से उसका भी चल रहा है। तो वो फिर और भी कुछ भी मिल जाए तो खा लेते हैं वो, ठीक है। क्रो वगैरह वैसे मांस भी खाते हैं क्रो, यू नो, क्रो अगर कुछ डेड एनिमल हो जाए तो उसको भी खा जाते हैं। तो ऐसे को को की जो हम सुबह बोलते हैं को को को, वो भी तो इसको ही जाता है को को, ठीक है। अच्छा, अब चलते हैं हम नेक्स्ट, फिर इन द ब्लैंक्स ये हो गई थी। अब एक्टिविटी नंबर सेवन करनी है, have a look again at table 1.5। मैं थोड़ा थोड़ा जल्दी इसलिए बढ़ा रहा हूँ क्योंकि आधा घंटा होने वाला है, तो मैं चाहता हूँ वीडियो लंबी ना बने, क्योंकि एक ही वीडियो में आपको पूरा चैप्टर पढ़ा रहा हूँ। तो आई होप कि आपको समझ आ जाएगी। तो जल्दी से देखते हैं activity number seven, have a look again at table 1.5। 1.5 table जो है इसमें फिर से एक नज़र दौड़ाइए।
And group the animals enter here as follows, और उनको एनिमल्स को ग्रुप कीजिए किस तरह से। Place animals which eat only plants or plant products in group 1। एक ग्रुप उन एनिमल्स का बनाइए जो सिर्फ प्लांट वाले प्रोडक्ट्स खाते हैं, प्लांट या प्लांट से बनी चीज़ें खाते हैं, उनका एक ग्रुप बनाइए। These are called herbivores. Okay, जो एनिमल्स सिर्फ और सिर्फ प्लांट्स खाएंगे उनको हम बोलेंगे herbivores. Okay, these are on, these are some animals, there are, okay, there are some animals which eat other animals. अब कुछ एनिमल्स जो हैं वो घास वगैरह नहीं खाएंगे, वो सिर्फ एनिमल्स को खाएंगे और छोटे मोटे एनिमल्स को, तो उनको हम क्या बोलेंगे, place these in group 2, उनको दूसरे ग्रुप में रखिए और उनको नाम क्या दिया जाएगा, these animals are called carnivores. Okay, उनको हम बोलते हैं carnivores. Do you find some animals which eat both plants and animals? क्या कुछ ऐसे भी एनिमल्स होंगे जो दोनों चीज़ें खाते हैं, यानी कि घास वगैरह भी खाएंगे और कोई जानवर मिलेगा छोटा मोटा उसको भी खा जाएंगे। Okay, place them in group 3, उनको थर्ड ग्रुप में डालिए, उनको नाम क्या दिया जाएगा, they are called omnivores, उनको बोलेंगे omnivores. Prepare a table as, prepare a table as in the table one point one point six and enter these separately in the three group, three columns. जिस तरह से 1.6 में ये बनाया ना, हर्बीवोर्स, हर्बीवोर्स में आगे जो सिर्फ घास खाएंगे, कार्निवोर्स जो सिर्फ एनिमल्स खाएंगे, ओमनीवोर्स जो दोनों खाएंगे, कौन कौन से, जो ग्रास वगैरह भी खाएंगे, प्लांट्स वगैरह खाएंगे और एनिमल्स भी खाएंगे, तो उनको ओमनीवोर्स। तो देखते हैं यहाँ से लाते हैं, बफेलो हर्बीवोर्स में आएगी, क्योंकि हर्बीवोर्स क्यों, क्योंकि ये सिर्फ घास, घास वगैरह खाएगी। ओके, कैट एनिमल्स भी खाएगी, वो भी खाएगी, मिल्क भी पिएगी, तो प्लांट उसका प्रोडक्ट खाती है ना ये, इसे डायरेक्टली तो नहीं खाएगी वैसे ही, मिल्क पिएगी, स्मॉल बर्ड्स, स्मॉल एनिमल्स, तो इसको किस में रखा जाए फिर, कैट क्योंकि घास वगैरह नहीं खाती तो फिर इसको कार्निवोर्स में रखेंगे, क्योंकि हर्बीवोर्स में आते हैं प्लांट्स वाले, तो उसको हर्बी कार्निवोर्स रखेंगे। रैट जो है ये भी छोटे मोटे इसको हर्बीवोर्स में, क्योंकि ये वैसे दोनों खा जाता है, ओमनीवोर्स में आ सकता है। लाइन जो है ये कार्निवोर्स में आएगा, टाइगर भी कार्निवोर्स में आएगा, स्पाइडर जो आएगा, स्पाइडर आएगा हमारा कार्निवोर्स में, हाउस लिजार्ड आएगी कार्निवोर्स में, बटरफ्लाई आएगी, बटरफ्लाई मैंने कभी ऑब्जर्व नहीं किया क्या खाती है, लेकिन इसको I think शायद छोटे मोटे ये जीव खा जाती है, तो इसलिए इसको कार्निवोर्स या बट ये तो वो आ गए ना, एनिमल्स नहीं है ये, तो हमें सिर्फ एनिमल्स के बारे में बोलना था। ओके, एनिमल्स की बात हो रही थी सिर्फ, तो हो गया, that's it.
ओके, थोड़ा सा और है अभी। Column shown in figure. Okay, यहाँ पे we know that there are many amongst us who do not get sufficient food. कह रहे हैं कि हमें पता है कि हम में से कई सारे लोग हैं जिनको कि भरपूर खाना नहीं मिलता। We need to find ways by which more food can be produced in the country. हमें ये पता करना होगा, आ, हमें अलग अलग तरीके निकालने होंगे जिससे हमारे देश में जो है अलग ज़्यादा से ज़्यादा खाना तैयार किया जाए। ओके, ज़्यादा से ज़्यादा जो अनाज है वो पैदा किया जाए। That will not be, uh, okay, we need to find ways by which more food can be produced in the country. That will not be enough. We will need to find ways to ensure that this food is made easily available to each one of us. Okay, बोल रहे हैं कि हमें तो पहले तो सबसे पहले एक तरीका अपनाना होगा कि अलग अलग तरीक़ों से हमें ऐसे अपनाने होंगे तरीके जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा फूड को प्रोड्यूस किया जाए। अगर अगर फूड प्रोड्यूस हो गया वो तो अच्छी बात है, लेकिन अलग अलग लोगों तक पहुंचना भी तो चाहिए ना। तो हमें इस तरह से भी ये इंश्योर करना है कि जो वो खाना है वो अलग अलग लोगों तक पहुँचे भी। सो, कुछ कीवर्ड्स हैं ओके जिनको आपको मीनिंग पता होनी चाहिए। कौन कौन से हैं? इंग्रेडिएंट्स। इंग्रेडिएंट्स क्या है? जो चीज़ें हम फूड आइटम्स में डालते हैं क्योंकि जिनसे मिलके वो चीज़ तैयार होती है उसको बोलते हैं इंग्रेडिएंट्स। एडिबल, ईटेबल यानी कि जिसको खाया जा सके। नेक्टर, हनी, स्प्राउटेड सीड्स वो कौन से हो गए? स्प्राउटेड सीड हो गए जो यानी जिनको अंगूर आ गए थे, है ना, जो हाँ जो हमने वो नहीं किए थे मूंग की दाल और वो वाले, तो उसको वाइट वाइट जो वो स्ट्रक्चर आ गया था उसको बोलते हैं स्प्राउटेड सीड्स। हर्बीवोर्स कौन से हो गए? हर्बीवोर्स हो गए जो सिर्फ प्लांट्स खाते हैं। कार्निवोर्स हो गए जो सिर्फ एनिमल्स खाते हैं। ओमनीवोर्स जो दोनों खाते हैं, प्लांट्स भी खा जाएंगे और एनिमल्स भी खा जाएंगे। ओके, तो अब करेंगे हम एक्सरसाइज। ओके, ये करेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में। तो नेक्स्ट वीडियो में हम क्या क्या करेंगे देख लेते हैं। एक्सरसाइज करेंगे, ये क्वेश्चन वगैरह और जो भी आगे फिलिंग ब्लैंक्स हैं या जो भी बचा है आगे नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। सो, मुझे उम्मीद है कि आप सभी को ये जो वीडियो है ये पसंद आई होगी। मेरे पढ़ाने का तरीका, ये फर्स्ट एवर वीडियो थी। अगर आपको अच्छी लगे, अगर कोई इंप्रूवमेंट करवाना चाहते हो कि नहीं आप ऐसे पढ़ाइए या कुछ भी इंप्रूवमेंट हो तो आप ज़रूर मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। ओके, अगर धीरे पढ़ाना तो धीरे पढ़ाएंगे, अगर ये ऐसी स्पीड है तो अच्छी लगे तो जो भी है आपकी सजेशंस वो ज़रूर देना। और थैंक यू, गुड बाय।